phylum aschelminthes के बारे में आज के video में आप लोगों को बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो आपको बता दें कि जो संघ एस्कहेल्मिन्थीज है या phylum aschelminthes है, इसका नया नाम Nematoda है। नया नाम क्या है? Nematoda है, अथवा इसे निमेटोहेल्मिन्थीज भी कहा जाता है, निमेटोहेल्मिन्थीज। अब इसमें से जो aschelminthes है, अगर इसका शाब्दिक अर्थ देखा जाए तो aschelminthes में एस्कस का अर्थ है राउंड। एस्कस का अर्थ क्या हुआ? राउंड या गोल। और हेलमिन्थीज का अर्थ है वॉर्म या कृमि, अर्थात इसका पूरा अर्थ हुआ गोल कृमि। इसी प्रकार से जो निमेटोहेल्मिन्थीज है, निमेटोहेल्मिन्थीज शब्द का अर्थ क्या होगा? तो निमेटोहेल्मिन्थीज में निमा, निमा का मतलब है थ्रेड यानी धागा अथवा सूत्र, और हेलमिन्थीज का अर्थ वही जो ऊपर आपको बताया, वॉर्म या कृमि। मतलब निमेटोहेल्मिन्थीज का अर्थ हुआ सूत्र कृमि या धागे जैसे कृमि। अब बचा Nematoda, तो Nematoda में निमा का मतलब धागा या सूत्र, अभी आपको बताया ही है, और टेओडॉस मतलब आकार, अर्थात सूत्र या धागे के आकार वाले जंतु पाए जाते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो इस संघ में सूत्रनुमा या धागे जैसे गोल कृमि पाए जाते हैं, सूत्रनुमा या धागे जैसे गोल कृमि पाए जाते हैं, अर्थात ये डोरी के समान पतले गोल कृमि होते हैं और ये स्वतंत्र जीवी या परजीवी हो सकते हैं। आपको बता दें कि कृमियों के अध्ययन को हेलमिंथोलॉजी कहा जाता है। कृमियों का अध्ययन क्या कहलाता है? कृमियों की स्टडी क्या कहलाती है? हेलमिंथोलॉजी कहलाती है। चलिए अब इस संघ के कुछ प्रमुख लक्षणों को समझ लेते हैं, इसके बाद इस संघ का वर्गीकरण समझेंगे। तो पहला लक्षण है, इनका शरीर लंबा, बेलनाकार, डोरी के समान दोनों सिरों पर नुकीला होता है। शरीर लंबा सा होता है, बेलनाकार होता है, जैसे बेलन होता है बिल्कुल उसी तरीके का होता है। डोरी के समान पतला होता है, जैसे डोरी होती है, धागा होता है, और दोनों सिरों पर नुकीला होता है। अग्र सिरा भी नुकीला होता है और पश्च सिरा भी नुकीला होता है। फिर अगला है, शरीर खंड युक्त नहीं होता है, मतलब इनके शरीर में खंड नहीं पाए जाते हैं, सेगमेंट नहीं पाए जाते हैं, और आहार नाल सीधी मुख से गुदा तक होती है। यानी आहार नाल कैसी होती है? तो सीधी होती है और मुख से लेकर गुदा द्वार तक होती है। फिर अगला लक्षण है, शरीर पर चमकदार लचीला आवरण पाया जाता है जिसे क्यूटिकल कहते हैं। यानी शरीर पर चमकदार क्यूटिकल की परत पाई जाती है, या कह लीजिए कि क्यूटिकल का मोटा आवरण चमकीला सा पाया जाता है, चिकना सा होता है ताकि फिसल जाए अगर उसको पकड़ो तो, ऐसा क्यूटिकल होता है। फिर अगला है, इनका शरीर त्रिस्तरीय तथा द्विपार्श्व सममित होता है। त्रिस्तरीय मतलब होता है तीन स्तरों का बना होता है। पिछले संघ में आपको समझाया था त्रिस्तरीय क्या है, द्विपार्श्व सममित क्या है। यदि आप लोग नहीं जानते हैं तो वीडियो देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। तो त्रिस्तरीय और द्विपार्श्व सममित होता है, यानी इनकी जो बॉडी है ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है और बायलेटरली सिमेट्रिकल होती है। फिर अगला पॉइंट है, देह भित्ति और आहार नाल के बीच का स्थान। देह भित्ति और जो आहार नाल है उसके बीच का स्थान बड़ी रिक्तिका वाली कोशिकाओं से भरा होता है। यानी ऐसी कोशिकाएं होती हैं जिनमें बड़ी बड़ी रिक्तिकाएं होती हैं, उसी में भरी होती हैं, उसे कूट गुहा अथवा स्यूडोसील कहा जाता है। मतलब इन जंतुओं के शरीर में कूट गुहा पाई जाती है, स्यूडोसीलोम पाया जाता है। फिर अगला पॉइंट है, इन जंतुओं में पाचन तंत्र व तंत्रिका तंत्र विकसित होता है। यानी जो पाचन तंत्र है, तंत्रिका तंत्र है, पूर्ण रूप से विकसित होता है, लेकिन परिसंचरण तंत्र व श्वसन तंत्र नहीं होता है जो एस्केल्हेल्मिन्थीज होते हैं, यानी श्वसन व परिवहन तंत्र का अभाव होता है। फिर अगला पॉइंट है, उत्सर्जन तंत्र उत्सर्जी नालों के द्वारा होता है, या कह लीजिए कि उत्सर्जी नालों का बना होता है। जो उत्सर्जन तंत्र है ये उत्सर्जी नालों का बना होता है अथवा प्रोटोनेफ्रीडिया का बना होता है। प्रोटोनेफ्रीडिया अर्थात इन जंतुओं में उत्सर्जन प्रोटोनेफ्रीडिया के द्वारा होता है। जो एस्केहेल्मिन्थीज है अथवा जो निमेटोहेल्मिन्थीज है, Nematoda है, इन जंतुओं में उत्सर्जन किसके द्वारा होता है? तो प्रोटोनेफ्रीडिया के द्वारा होता है। मतलब ये जो उत्सर्जन है ये ग्रंथि कोशिका या ग्लैंड सेल्स जो होती हैं उनमें जो इंट्रासेलुलर कैनाल होती है इनके द्वारा होता है। फिर अगला पॉइंट है, ये जंतु एक लिंगी होते हैं और एक लिंगी का मतलब होता है नर व मादा अलग अलग होते हैं। जैसे मनुष्य में नर अलग है, स्त्री अलग है, यानी कि पुरुष अलग है, स्त्री अलग है। तो एक लिंगी जंतु का मतलब क्या हुआ? नर और मादा अलग अलग शरीर में हो तो एक लिंगी जंतु हुआ। अगर द्विलिंगी होगा तो नर और मादा एक ही शरीर में होते हैं, जैसे केचुआ था। आपको बता दें, मादा की तुलना में नर छोटा होता है, यानी जो मादा है वो बड़ी होती है, जो नर है वो छोटा होता है, यानी फीमेल जो है वो बड़ा होता है और जो मेल है वो छोटा होता है। और इसमें लैंगिक जनन पाया जाता है, यानी ये जो जंतु होते हैं इन जंतुओं में लैंगिक जनन पाया जाता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। फिर अगला पॉइंट है, इस संघ के अधिकांश जंतु परजीवी होते हैं, पैरासिटिक होते हैं, यानी कुछ मिट्टी व जल में रहते हैं और कुछ मनुष्य में रोग पैदा करते हैं। मतलब कुछ स्वतंत्र जीवी होते हैं जो जल और स्थल दोनों पर पाए जाते हैं, इसलिए कहा गया मिट्टी व जल में रहते हैं। और जो परजीवी होते हैं वो मनुष्य आदि में रोग उत्पन्न करते हैं, परजीवी के रूप में, पैरासिटिक के रूप में। तो ये कुछ प्रमुख लक्षण मैंने बताए। और अब देखते हैं कि इस संघ का वर्गीकरण क्या है, यानी इस संघ को कितने वर्गों में बांटा गया है। तो संघ एस्केहेल्मिन्थीज को पांच वर्गों में बांटा गया है, पांच। पहला है Nematoda, उदाहरण इसमें एस्केरिस आता है। दूसरा है निमेटोमार्फा, निमेटोमार्फा में उदाहरण जैसे नेक्टोनिमा आता है। तीसरा है रोटिफेरा, रोटिफेरा के अंतर्गत फिलोडिना आता है। फिर चौथा है काइनोरिंका, काइनोरिंका के अंतर्गत इकाइनोडेरिस आता है। और फिर पांचवा है गैस्ट्रोट्राइका, गैस्ट्रोट्राइका के अंतर्गत कीटोनोटस आता है। तो ये प्रमुख जो वर्ग हैं मैंने बताया संघ एस्केहेल्मिन्थीज या निमेटोहेल्मिन्थीज में किए गए हैं पांच वर्ग, और पांचों वर्गों के एक एक उदाहरण मैंने बताए हैं। चलिए अब इस संघ के कुछ प्रमुख उदाहरण को जान लेते हैं, उनके नाम को समझ लेते हैं। तो पहला है एस्केरिस, गोलकृमि या राउंड वार्म, फिर एंट्रोबियस पिन वार्म है, फिर एनकाइलोस्टोमा है, हुक कृमि है या हुक वार्म, वाउचेरेरिया है, फाइलेरियल कृमि है। तो ये सारे जंतु कौन से हैं? ये Nematoda संघ के जंतु हैं या निमेटोहेल्मिन्थीज के जंतु हैं या एस्केहेल्मिन्थीज के प्रमुख जंतु होते हैं। चलिए अब एक एक करके इन सब के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो पहला जंतु है एस्केरिस। यह अंतः परजीवी मनुष्य की आंत में पाया जाता है। अंतः परजीवी होता है और मनुष्य की आंत में पाया जाता है। कहने का मतलब यह है कि यह मनुष्य विशेषकर बच्चों की छोटी आंत का अंतः परजीवी है, बच्चों की छोटी आंत का। और इसके संक्रमण से बदहजमी, पेट दर्द, उल्टी, सर दर्द, घबराहट, भूख न लगना, खून की कमी व बुखार रहता है, बुखार। और इसका शरीर बहुत लंबा, बेलनाकार, दोनों सिरों पर नुकीला होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। शरीर लंबा है, बेलनाकार है और दोनों सिरों पर नुकीला होता है। मुख इसका जो होता है वो मुख तीन होठों से घिरा होता है, तीन लिप्स से घिरा हुआ होता है। पाचन तंत्र इसका पूर्ण विकसित होता है, जबकि जो श्वसन तंत्र है और परिसंचरण तंत्र है ये इसमें नहीं पाए जाते हैं, यानी रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स इसमें नहीं होते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम इसमें नहीं पाया जाता है और परिवहन तंत्र या परिसंचरण तंत्र भी नहीं पाया जाता है। शरीर पर चमकदार क्यूटिकल का आवरण होता है, चमकीला सा फिसलनदार क्यूटिकल का आवरण पाया जाता है। और नर की लंबाई मादा से कम होती है। जो नर है वो छोटा होता है, जो मादा है वो लंबी होती है। और नर का जो पश्च भाग है वो मुड़ा हुआ होता है, जैसा कि आपको चित्र में दिख भी रहा है। नर का जो पीछे का भाग है वो मुड़ा हुआ होता है, मुड़ा रहता है। और मादा प्रतिदिन लगभग दो लाख अंडे देती है। जो मादा है वो हर एक दिन में लगभग दो लाख अंडे देती है। और मनुष्य की आंत में अगर ये होती है तो कई सारे रोग पैदा करती है, जैसे पेट में दर्द मैंने बताया था अभी, सिर दर्द है, उल्टी है, घबराहट है, उदासी है और कभी-कभी पतले दस्त भी आने लगते हैं। एस्केरिस के अंडे मल के साथ शरीर से बाहर आते हैं, जो बाद में मिट्टी में पड़े रहते हैं। भाई जैसे ही आपके शरीर में अगर एस्केरिस है तो आप जब बाथरूम जाएंगे, लेटरिन वगैरह जाएंगे, तो उसी मल के साथ में एस्केरिस के अंडे निकलते हैं और मिट्टी में पड़े रहते हैं। अब हवा, मक्खियों के द्वारा ये अंडे फलों, सब्जियों तथा अन्य खाने वाली वस्तुओं तक पहुंच जाते हैं। हवा चली तो उड़कर पहुंच गए, या कोई मक्खी वहां से उठा लाई तो वहां से आ गए। और जब जैसे मक्खी कोई उठा लाई, अब खाने की सब्जियों पर बैठी, फलों पर बैठी, तो वहां तक वो अंडे पहुंच जाते हैं। अब अगर उन खाने वाली वस्तुओं को आप खाएंगे तो आपके शरीर के अंदर भी वो पहुंच जाएंगे, यानी जिन्हें खाने से मनुष्य की आंतों में वो पुनः पहुंच जाते हैं और इस प्रकार से संक्रमण फिर से पैदा करते हैं। फिर अगला जंतु है एंट्रोबियस, या चुन्ना कहा जाता है, या चनूना भी बोलते हैं इसको, एंट्रोबियस को। तो इन्हें पिनवार्म कहा जाता है। इन्हें क्या कहते हैं? पिनवार्म कहते हैं। यानी यह बच्चों की आंत में पाया जाने वाला पिनवार्म होता है, बच्चों की आंत में पाया जाने वाला पिनवार्म। और ये छोटे सफेद छह से सात मिलीमीटर लंबे होते हैं, छोटे छोटे से होते हैं, सफेद से होते हैं और छह से सात मिलीमीटर तक लंबे होते हैं। और छोटे बच्चे जो होते हैं उन छोटे बच्चों की गुदा में चुनचुनाहट पैदा करते हैं, चुनचुनाहट देते हैं। और कैसे होते हैं? छोटे होते हैं, सफेद रंग के होते हैं, छह से सात मिलीमीटर लंबे होते हैं और एक लिंगी होते हैं। इनसे बच्चों की गुदा में काफी खुजली होती है, जो चुनचुनाहट होती है तो उनकी गुदा में काफी खुजली होती है और उनकी भूख कम हो जाती है। कभी-कभी उन्हें उल्टियां भी आने लगती हैं। उन्हें किसे? तो बच्चों को उल्टियां भी आने लगती है और वे रात में बिस्तर पर पेशाब भी कर लेते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो इनकी उपस्थिति से बच्चों में भूख की कमी होगी, उल्टी आएगी, गुदा में खुजलाहट होगी, चुनचुनाहट होगी, इस तरह से बहुत सारे रोग उत्पन्न हो जाएंगे। फिर अगला जंतु है वाउचेरिया ब्रैंकेफ्टाई। अगला जंतु कौन सा है? वाउचेरिया ब्रैंकेफ्टाई। तो यह मनुष्य की लसीका वाहिनियों तथा लसीका पात्रों में पाया जाने वाला अंतः परजीवी कृमि होता है। कहां कहां पर पाया जाता है?
मनुष्य की लसीका वाहिनियों, लिम्फ वाहिनियों में पाया जाता है और लसीका पात्रों में पाया जाना क्या है, अंतः परजीवी कृमि होता है। इसका जीवन चक्र द्विपोषधी होता है, डाइजेनेटिक होता है। यह अपना जीवन चक्र मनुष्य और क्यूलेक्स मच्छर में पूरा करता है। मनुष्य और क्यूलेक्स मच्छर में नर तथा मादा दोनों आकार में फिलीफॉर्म होते हैं। दोनों आकार में कैसे होते हैं? फिलीफॉर्म होते हैं और इनके सिरे पतले होते हैं। ये एक लिंगी होते हैं, इनमें लिंग विभेद पाया जाता है। एक लिंगी का मतलब क्या हुआ? लिंग विभेद, यानी नर अलग होता है, मादा अलग होता है। मादे जो होती हैं वो मादा अंडे देती है जिनमें पूर्ण विकसित भ्रूण होते हैं। जो अंडे देती हैं उनमें पूर्ण विकसित भ्रूण पाया जाता है।